हेलो एब्रिवन मैं मितुन सिंग स्वाधत करता हूं आप सभी का आसा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे जेटएट सिलेबस चेंज जी आपने बिल्कुल सही टाइटल पड़ा है और मैं यह वीडियो बनाने के लिए इतना इतना एक्साइटिट था कि क्या बता हू लेकिन पिछले 6-7 गंटे में because I'm a family man that's why I was too busy and too involved तो मैंने सोचा बाद में ही बना लेंगे कोई बात नहीं फाइनली वो मुमेंट आ चुका है और मैं वीडियो बना रहा हूं तो गूसबंस मुझे आ रहे है इस तरह से आप समय पुरे रॉंग टे खड़े हो गया मेरे इत इसका कोई सिर नहीं है कोई पैर नहीं है कोई हाथ नहीं है बिलकुल इसे क्या बोलेंगे inappropriate बोलेंगे irrelevant बोलेंगे और अगर मैं to be precise अगर इसका नाम देता तो बेहुद्दा से लेबस इनोंने बना दिया था तो finally thanks to Jack और thanks to ये सारे भाईबन जो वहाँ पे गए जिनोंने आपके लिए हमारे लिए अपना time निकाला और Jack office के सामने जाकर उन्हें जाकर अपनी बात रखी अपनी समस्या रखी और जिसके बज़ा से हम और आप यहां पर वीडियो मैं वीडियो बना रहा हूं पैसे बना रहा हूं that's correct लोग मुझे comment section में correct करेंगे मैं आपको खुद acceptance दिखाता हूं हां मैं पैसे बना रहा हूं वीडियो बना कर लेकिन यह भी एक तरह से awareness ही है अगर कोई Jack office जाता है अगर एक भी बंदा मेरी वजह से कर Jack office गया तो मैं अपने आपके लिए बड़ा achievement मानता हूं अब देखिए कुछ जो update है वो मैं आपके साथ साजा कर देता हूं वह बोलते हैं जुकती है दुनिया जुकाने वाला चाहिए तो वह चीजह हुई है और syllabus जो यह चैंज हुआ है यह आपके लिए अब जो है यह केक वाक हो जाएगा और मैं पता नहीं इंटरनेट पे कुछ चीजह होते हैं कि जो आप अभी इंटरनेट पे वह क्या बो जेटेट या फिर सीटेट का एकजाम कोई बहुत बड़ा एकजाम नहीं है जो इमानदारी से जिसने ब्याड करा है वो आराम से एकजाम को कौलिफाय कर जाएगा तो यह सारी बाते थी तो फिलाल मैं आपको कुछ चीजह बताना चाहता हूं मैं आगे बढ़ूं और जो मं जाएंगे उनको डिसकाउंट रेट पे जो है कोर्स अबलेबल करा दिया जाएगा किसकी जेटेट की और अगर विप्यसी की बित्यारी करो है तो वहां भी आप जो है इन्रॉल हो सकते हो याद रखिएगा टॉप हंडडिड बच्चे ही मिथून 51 अगर आप यूज करते हो तो आपको 51% का डिसकाउंट मिलने वाला है आप आराम से डिसकाउंट ले लोगे अब बोलोगे कि नहीं सभी तो कोर्स बेचते हैं अभी बेच रहे हो इसमें नया क्या है वाट इस न्यू इन टिचिंग परिक्षा टी तो मैं आपको बता देता हूँ देखो यहां से यह मिलने वाली है और अभी कोर्स पे जो फीचर्स हैं वो मैं आपको बात में बताऊंगा यहां से देख लो माइंड मैप आपको मिलेगा कि आखरी समय में कैसे चीजों को ठीक से पढ़ ले प्रीमियम एबूक आपको मिल जाएगा ताकि आप चीजों को अच्छे से जो है रि BPSC TRE के लिए तैयारी कर रहे हो वहाँ पे बिहार का HD मैप साथमा झारकन का भी HD मैप आपको मिलेगा जो NCRT और SCRT है उसका आपको यहां पे सोलिशन देखने को मिल जाएगा और लाइब तो और रिकॉर्डडेट क्लासे जो है वो आपको मिलेगा यह PDF नॉट्स भी आप आपको यह कि हाँ यह CDP ठीक से पढ़ा रहे है तब आप कोर्स पर्चेस करना लग रहा है आपको कि यह हिंदी इंगलिस अच्छे से पढ़ाया जा रहा है और mathematics अच्छे से पढ़ाया जा रहा है तब आप पर्चेस कर लेना दानिस अलीर की क्लासे साब जाकर देख सकते हो इन्होंने बहुत सारा selection BPC TRE में दिया है तो आप जाकर एक बार देख ले उसके बार decision ले चलिए अब आगे बढ़ते हैं और हाँ एक और बात आप नीचे comment section में जाकर इन सारे course को avail कर सकते हो coupon code Mithun51 आपको लगाना है चलिए अब आगे बढ़ते हैं और जो syllabus आया उसके बारे में discuss कर लेते हैं चलिए मैं आपको अब जो है चीजे दिखा देता हूँ यहां से सबसे पहले देखिए यह application form था जो की jack office में दिया गया है हमारे भाईयों और बहनों के द्वारा JTED syllabus 2024 के संसोधन के संबंद में बिलकुल JTED syllabus बहुत ही बेकारसा से लेबस था finally बदल दिया गया है यहां पर क्या बाते हैं कही गई है वो मैं आपको बता देता हूँ जो NCTE का guideline है उसको यह follow नहीं कर रहा था इस बज़े से बाते हैं यहां पर बताएगी है क्या है class 125 में जो है जो इसका standard होना चाहिए जो मानक होना चाहिए वो यहां पर inter-स्तरिय का होना चाहिए माध्मिक अस्तर का होना चाहिए यह इसको पार कर दिया गया है यानि कि आप 10 तक कही question को यहां दे सकते हो लेकिन ऐसा नहीं माना गया है इसी तरह से यहां से देखिए वरिष्ट माध्मिक अनि की senior secondary की बात की जा रही है पलस 2 की बात की जा रही है लेकिन यहां भी पलस 2 से ज़्यादा जो है यहां पर काम में लाया गया है syllabus को बहुत ही बढ़ा चड़ा कर दिखाया गया है अब यहां से देख लिजिए अब यहां से देख लो यह रभी भाई आई रिपीट एटू जेड अस्टिटी वाले अपने ही भाई साब हैं वो अपने दोस्त हैं अपने यार हैं बहुत दिनों से मैं उनको जाना हो दोनोंने मिलकर यूट्यूब चैनल शुरुवात करे थे और बोलते हैं न चार साल फ्लैस्बेक मां जाओंगा तो फिर नॉस्टेलिया ही हो जाएगा तो फिलाल जो पेपर टू का सिलेबस है जो आपका हमारा है मेरा भी यही सबजेक्ट है फिजिक्स केमेस्ट्री मैथ का आयाइटी डेली का जो इंट्रेंस एक्जाम है जेम का एक्जाम उसको इनोंने बिलकुल हूबहू कॉपी कर दिया आगे देखिए पता नहीं कौन सिलेबस बनाया मैं तो कहता हूँ न उसको छोटा सा भारत रतन देदो आप या फिर आप क्या करो से भारत रतन नहीं दे सकते हो तो आप उसे क्या दे दोगे उसे आप कुछ और सजा दे सकते हो पता हो यह क्या सिलेबस था समझ मैं नहीं आ रहा मुझे जेक के द्वारा सिलेबस में छेतरी भासाओं का वरगी करन नहीं किया गया है साथ में समान विशय का भी सिलेबस नहीं दिया गया, देखी छेतरी वासा में क्या पढ़ना है, किस लेखा को पढ़ना है, कौन से कहानी, कौन से कविता, कौन से लोक गित, कुछ भी नहीं बताया गया है, साथ में जीके में क्या पढ़ना है, जारकन जीके, जारकन करेंट प बता हूँ उसी के according आपका examination लेना होगा सीरी सीरी बात है खेल का field आप नहीं बदल सकते हो आगे देखिए क्या बातें बताई गई है उसी के तरह जो है अनुरूप यह सिलेबा जारी किया गया अब यहां से देख लीजे जिनोंने sign किया है अजे कुमार महतों जी इनका जो है ठीक है एक लालू या लाल औराओं है तो इन सभी भायों बानों को बहुत बहुत धन्यवाद है कि सबसे बड़ी बात है ना लड़कियां और महिलाएं पहुची थी syllabus चेंज कराने के लिए तो उनको दिल से salute है कि आप ऐसे कठिन परिस्तितियों में भी आप पढ़ाई छो मेरे दो बच्चे है और मेरी responsibility है I can't go there तो ये सारी चीज है थी खैर जो भी हो आप जनता जनारदन हो आपकी जो भी राय हो आप राख सकते हो बाइद बे अगर syllabus Monday को नहीं बदलता है तो मैं आपको बुदवार को या फिर मंगलवार को जैक आपिस में जीजदिन भी धरना मैं आपको पहला इंसान दिखोंगा जो कि गेट पे मिलूंगा आप आओगे definitely I will come there तो खैर इस वीडियो को लाइक करना है आपको अगर आप परी बात से सहमत हो सब्सक्राइब करना है चैनल को और इसी तरह की और भी वीडियो आपको रेगुलरली मिलता रहे तो आप टेल